नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी उत्तराखंड से। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगी कि नवंबर में कौन-कौन से ऐसे ज़रूरी काम होते हैं जो हमने गार्डन में करना चाहिए जिससे हमारा गार्डन खूबसूरत रहे। उससे पहले देखिए, ये मेरे पंचमुखी गुड़हल खिल रहे हैं, खूब ही खिल रहे हैं। ये देखिए कलियां बनी हुई हैं और भी खिल रहे हैं, बस इसकी एक कमी है, ये एक दिन के लिए खिलता है ये फ्लावर। ये देखिए, ये कल खिले हैं और आज इस तरह से मुरझा जाते हैं और शाम तक इनको कट करके हटाना होता है। और ये देखिए खूब सारे जो है गेंदे भी ब्लूम हो रहे हैं। कुछ दिन पहले तक हमारे गार्डन में जो है ये पर्सलेन और पार्चुला का बहुत अच्छी ब्लूम कर रहे थे, ढेरों फूल आ रहे थे। तो अब ये जो फर्स्ट का काम है इस समय कि हमने अपने पर्सलेन और पार्चुलाका को नेक्स्ट ईयर के लिए सेव करना चाहिए इस समय। तो इनको सेव करने का बहुत अच्छा तरीका है कि अभी भी थोड़ी सी सीजन में गर्मी है तो इनकी छोटी छोटी अच्छी, जिनमें जो है लेगी सी कटिंग नहीं, अच्छी अच्छी कटिंग लेकर इस तरह के छोटे-छोटे बेस्ट मटेरियल या नर्सरी पॉट जो होते हैं उनमें लगा दें और लगाने के बाद उनमें नाम जरूर लिख दें कि ये कौन से कलर का है। देखिए मैं लिख रखा है पिंक वाइट मिक्स पार्चुलाका। इसी तरीके से सारे पार्चुलाका को और पर्सिलेन को हमने अभी सेव करना चाहिए। अगर आपके पास बहुत सारे पॉट है तो उसी पॉट में जो है कटिंग कर दें, पर उससे अच्छा होता है कि आप छोटी-छोटी कटिंग लगाएंगे तो वो ज़्यादा हेल्दी होती हैं। और देखिए अभी तो इसमें फूल खिल रहे हैं, कुछ दिन में मालूम नहीं पड़ेगा। तो ये देखिए इसमें लिखा हुआ है पर्सिलेन रेड कलर। तो इस तरीके संभालेंगे तो आपको नेक्स्ट ईयर कभी भी आपका कोई कलर गायब नहीं होगा। और आपके पास जो है फरवरी मार्च के समय जब आप किसी कटिंग लगाने का समय होगा तो ढेर सारे जो हैं आपके पास प्लांट आपके रेडी रहेंगे। पर्सिलन और पार्चुलाका को हटाने के बाद जो है इस समय जो आप प्लांट लगाएंगे, इस समय जो है इससे पहले जो खिल चुके हैं हमारे गार्डन में बहुत समय से खिल रहे हैं वो हैं मैरीगोल्ड के प्लांट। तो मैरीगोल्ड के प्लांट जो हैं दोस्तों ये अभी भी खिल रहे हैं और आगे समय जो है पूरी सर्दी भर खिलेंगे। ये जो है हमारे पास अप्रैल मई तक इसी तरह से ब्लूम करते रहेंगे। तो इन पर अगर आपके पास एक प्लांट है तो एक प्लांट से आप कई प्लांट बना सकते हैं। आपको लगता है कि आपके प्लांट जो है काफ़ी ग्रोथ कर चुके हैं, साइड से जो है इसकी ब्रांच तोड़िए और कुछ ही तीन चार दिन में ही इसके नए प्लांट आपके पास बन जाते हैं। आप चाहें तो फ्लावर सहित भी इसकी कटिंग लगा सकते हैं। ये इतना हार्डी होता है, इसके लिए सीजन इतना अनुकूल होता है कि इस समय ये कैसी भी कटिंग लगाएंगे आप लग जाएगी। तो इस कटिंग को लगाए आज चार दिन करीब हो रहे हैं, तो देखिए आप इसके जैसे फ्लावर लगे थे वो फ्लावर उसी तरह से खिलने लग गए हैं। बहुत ही आसानी से चाहे पॉट में चाहे ज़मीन में एक इसकी हमने बढ़ोतरी इस समय अपने गार्डन में करनी चाहिए। परसुलेन पार्चुलाका की जो छोटी छोटी टोकरियाँ होती हैं, क्योंकि उनके लिए बहुत ज़्यादा प्लांटर की हमें बड़े प्लांटर की आवश्यकता नहीं होती, चाहे हमारे हैंगिंग बास्केट हो उनमें जो है आप बिगोनिया वगैरह भी लगा सकते हैं। इसके अलावा जो है पिटोनिया, इन प्लांट से भी अपने पर्सनल पार्चुलाको को हम रिप्लेस कर सकते हैं। दोस्तों गेंदे के बाद मैरीगोल्ड के बाद नेक्स्ट फ्लावरिंग करने वाले सर्दियों के प्लांट्स अक्सर ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में जो फ्लावरिंग करते हैं, जिनको घर में भी हम सहेज के रखते हैं, साल भर हमने संभालते हैं, वो हैं इसके क्राइसेंथेमम के प्लांट। तो क्राइसेंथेमम के प्लांट में देखिए ऊपर की साइड जो है इंसेक्ट कई बार इसमें ऊपर जम जाते हैं, तो पानी के तेज़ फव्वार से जो है इनको हटाते रहें और उसके अलावा लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहें, आपकी ज़्यादा ज़्यादा बर्ड्स बनेंगी। इस पर इस समय जो है सरसों की खली का लिक्विड बहुत अच्छा रहता है। जब बर्ड्स प्रिपरेशन होने लग जाती हैं तो ज़्यादा मात्रा में बर्ड्स निकलती हैं और सारे जो है प्लांट काफ़ी हेल्दी रहेंगे। कुछ दिनों के बाद जो है गार्डन में क्राइसेंथेमम से भर जाएगा। ढेरों क्राइसेंथेमम के प्लांट मैंने भी तैयार कर रखे हैं। परमानेंट प्लांट वैसे तो हम साल भर लाते हैं, पर कुछ परमानेंट प्लांट को लाने का समय यही अनुकूल होता है जिसमें कि आपके ये देखिए जरबेरा, ये परमानेंट प्लांट होते हैं, इनको अभी आप नर्सरी से लाएँगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट रहेंगे, कम मरते हैं। इसके अलावा अगर आपके पुराने पॉट में अभी भी पड़े हुए हैं पर ये जरबेरा के प्लांट, तो इनको जो है आप शिफ्ट करिए, इनको मिट्टी का पॉट दीजिए, इनको तेज़ सनलाइट में जहाँ भरपूर सनलाइट मिलती है वहाँ रखिए और बहुत ही अच्छी इस पर खाद तैयार कर दीजिए। तो कुछ ही दिनों में जो है जरबेरा में जो है बर्ड्स प्रिपरेशन होने लग जाएगा और जरबेरा में आपकी बहुत अच्छी ब्लूमिंग होगी। जरबेरा के साथ साथ दोस्तों इस समय आप पॉइंटसेटिया के प्लांट परमानेंट प्लांट के तौर पर ला सकते हैं, ये भी नर्सरी में जो है इस समय मिल जाते हैं और बहुत अच्छे। इसके अलावा जो है हम जो है पॉइंटसेटिया के अलावा ये जेरेनियम वगैरह भी इस समय नर्सरी से लाएँ तो ये भी अच्छे हमारे यहाँ चल जाएंगे। नेक्स्ट ज़रूरी काम करना है इस समय हमने गार्डन में रीअरेंजमेंट, वैसे तो ये हर सीजन के लिए आवश्यक होता है, पर इस सीजन में जो है हर जगह ठंड शुरू हो चुकी होती है और जो है धूप की संख्या कम हो जाती है, धूप हमारे पास कम मात्रा में आने लग जाती है हमारे गार्डन में। जैसा कि हमारा घर जो है उत्तरमुखी है, यहाँ पर धूप की बहुत परेशानी है मेरे को, तो गार्डन को रीअरेंज करिए। अगर आप रीअरेंज नहीं करेंगे तो गार्डन में जो है आपके फ्लावर्स कम हो जाएंगे। तो फूल वाले जो पौधे होते हैं उनको जिस जगह आपके गार्डन में बहुत ज़्यादा धूप आती है उस जगह पर प्लेस करने की कोशिश करें। और जो ऐसे प्लांट हैं, लीफ वाले प्लांट हैं, उनको बहुत तेज़ सनलाइट नहीं भी आती तो उनको उस जगह पर अरेंज करें, तो इस जगह पर ऐसे कर सकते हैं। और इसके अलावा जो है अपने एक्जोरा है, एक्जोरा, टिकोमा और ये पेंटाज, इन सबको धूप वाले एरिया में रखेंगे तो अभी भी इनमें जो है अच्छे ब्लूम आते रहेंगे। अगर आपके प्लांट बहुत ज़्यादा लेगी से हो गए हैं तो ये नवंबर का महीना है, मिड नवंबर तक जो है आप इनकी कटाई छटाई कर दीजिए। जैसे ही टेम्परेचर बहुत डाउन होने लग जाएगा तो इनकी कटाई छटाई न करें, फिर इनको जैसे कि जैसे प्लांट है इनको वैसे ही सेव करेंगे। फरवरी मार्च में इनकी कटाई करेंगे हम। अपने पॉट की बहुत अच्छे से गुड़ाई करें। पॉट पर भी जो कोई भी पत्ते जो झड़ जाते हैं, क्योंकि इस समय बहुत सारे लीफ भी प्लांट अपने गिराता है टेम्परेचर में परिवर्तन आने से, तो उन लीफ को प्लांट में न छोड़कर अपने प्लांटर से हटाकर उनको जो है अपनी कंपोस्ट बिन में डालें, अपने प्लांटर की नियमित रूप से सफाई करें। प्लांटर की नियमित रूप से गुड़ाई करते रहेंगे, साफ सफाई रखेंगे और तो इससे आपके प्लांट जो हैं खूबसूरत दिखाई देंगे। नेक्स्ट जो है आपको प्लांट पर पानी देने का भी अब विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि पानी देने का ये सीज़न जो होता है प्लांट को जिस जगह पर रखा है, किस वैरायटी का हमारा प्लांटर है, किस वैरायटी का हमारा प्लांट है, इन सब बातों पर डिपेंड करेगा। कुछ पौधे जैसे ग्रोथ सीजन जिनका बहुत चल रहा है इस समय, जैसे कि मैरीगोल्ड वगैरह, इनको जब हम धूप में रखते हैं तो इनको ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है और धूप में ही इनकी अच्छी फ्लावरिंग होती है। इसके अलावा जो हमारे सेडी प्लेस पे प्लांट रखे हुए हैं, जहाँ पर धूप कम पड़ रही है और हमारा प्लांटर प्लास्टिक का है तो उसमें पानी वैसे भी बहुत कम वेपरेट होगा, तो इसलिए जो है उनमें पानी की कम आवश्यकता होगी। तो ये सब चीज़ों का आप जो है ध्यान रखते हुए जगह का और जो है पॉट की वेराइटी का, सब चीज़ों का समय का समय का भी ध्यान रखना पड़ेगा। इस समय पानी देने का समय अब आप शाम का समय छोड़ के दिन में ही अपने प्लांट को पानी देने की कोशिश करें। सुबह के समय दे दीजिए, फिर धूप आ जाती है तो थोड़ा बहुत जो है टेम्परेचर बढ़ता है तो प्लांट पर जो है पानी पत्तियों पर नहीं रुका रहता तो फंगस का अटैक का कम डर कम रहता है। इस समय सभी लोगों ने गुलाब पर काम कर दिया होगा, जिन लोगों ने नहीं किया है वो गुलाब के प्लांट की जो है कटाई छटाई अच्छे से कर दें। उसके अलावा जो नई पिंचिंग आ रही है उसको थोड़ा सा अभी पिंच कर लें। पिंच करेंगे तो आपके प्लांट जो है घने बनते हैं और सालों तक हेल्थी रहते हैं इस तरीके से। तो इसके अलावा जो है बहुत अच्छी मात्रा में इसमें फर्टिलाइज़र दे दें। अपने कोलियस वगैरह को कभी आपकी गार्डन से ना जाएं तो इसके लिए जो है आपके पुराने प्लांट्स में से जो है कोलियस की छोटी छोटी कटिंग लगाएं। इसके अलावा जो है प्लांट को फर्टिलाइज़र आप सभी लोगों ने दे दिया होगा, जिन्होंने नहीं दिया है तो फर्टिलाइज़र भी जो है अपने चाहे डॉर्मेंसी में भी प्लांट जा रहे हैं थोड़ा बहुत फर्टिलाइज़र उनको दे दें इस समय, क्योंकि सर्दियाँ जो बढ़ेंगी तो उस समय जो है इनके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो ऐसा फर्टिलाइज़र देंगे जिसमें तासीर गर्म होती है, जैसे कि आप इस समय काउडंग कंपोस्ट दे दें, वर्मी कंपोस्ट को ना दें तो ठीक रहता है, क्योंकि काउडंग कंपोस्ट की तासीर थोड़ी गर्म होती है। अगर आपके पास गोट मैन्योर मिल जाता है तो गोट मैन्योर जो है बकरी की जो खाद होती है वो सबसे उत्तम होती है इस समय, तो उसको जो है थोड़ा थोड़ा अपने प्लांट में नीम खली मिलाकर दे देंगे तो अच्छा रहेगा। सरसों की खली को जब बहुत अच्छी होती है पर उसको देने में ध्यान रखना चाहिए। इस समय सरसों की खली से जो है आपके इंडोर प्लांट या शेड में लगे हुए प्लांट को ना दें तो अच्छा रहता है, क्योंकि सरसों की खली में से जो है प्लांट में बहुत जल्दी फंगस का अटैक भी हो जाता है। तो धूप वाले प्लांट को ही, धूप में रखे हुए पौधों को ही या जिनका ग्रोइंग सीजन है उनको ही सरसों की खली वाला फर्टिलाइजर दे, चाहे लिक्विड हो चाहे सॉलिड हो। जिन लोगों ने अभी तक सीड ग्रो नहीं करे हैं वो सीड ग्रो कर लें। ये समय भी अभी चलता है, पंद्रह नवंबर तक आप विंटर प्लांट के जो है सीड ग्रो कर सकते हैं। ये, ये देखिए नेस्टेरियम के सीड मेरे लगे हैं। इसके अलावा जो है डहेलिया वगैरह की कटिंग लगाने का भी बहुत अच्छा समय होता है, तो इस समय जो है डहेलिया वगैरह की कटिंग वगैरह आप लगाएं तो बहुत अच्छी तरह से, क्योंकि मौसम में नमी है तो बहुत अच्छी तरह से ये चल जाती है। दोस्तों इस समय जो है इंसेक्ट का अटैक भी जैसे मौसम परिवर्तन आएगा बहुत ज़्यादा होने लग जाएगा, तो अपने गार्डन में जो है आप नियम बना लीजिए, हर दस दिन में जो है नीम ऑयल में थोड़ा सा ल्यूक वर्म वाटर लेकर आप जो है स्प्रे करें। इसको अगर आपके पास टाइम होता है तो चार बजे के आसपास करना अच्छा रहता है, या सुबह कर दीजिए आठ बजे से पहले पहले, क्योंकि उसके बाद जो है दिन में ना करें तो ये थोड़ा गर्म, थोड़ा सा गुनगुना पानी होना चाहिए तो, और ये जो है बहुत अच्छा रहेगा। इस समय जो है प्लांट में जो है इंसेक्ट का अटैक नहीं होगा आपके, नहीं तो ये चीज़ें संभालना मुश्किल हो जाता है। इंसेक्ट का अटैक होने से पहले ही हर समय अब हर बार अपने गार्डन का नियम के हिसाब से स्प्रे वगैरह जरूर करें।
सेकुलेंट वाले प्लांट लाने की सोच रहे हैं तो अब आप ले आइए, बहुत अच्छे रिजल्ट रहेंगे और जो है इनको भरपूर धूप में रखिए। सेकुलेंट आपने अंदर इंडोर साइड रख रखे हैं तो कुछ दिनों के बाद ये कलर चेंज करेंगे। अब इनके लिए अनुकूल मौसम होता है, इनको बहुत पसंद होता है ये सीजन। तो इस समय जो है जो सेकुलेंट आप लगाना चाहते हैं वो ले आएँ। सीडलिंग रेडी होने के बाद जो है इनको छोटे से छोटा पॉट देने की कोशिश करें। तो ये देखिए मैंने सारी सीडलिंग अपनी रिपोर्ट कर दी हैं जो पहले लगाई थी मैंने, कैलेंडुला और हॉलीहॉक। तो ये सब रेडी हो रही हैं। तो इस तरह के नर्सरी के जो हम जिनमें बैग होते हैं उन्हीं में लगाएं। उसके अलावा कोई और आपके पास छोटे छोटे पॉट वगैरह है तो उनमें भी लगा सकते हैं। शुरू में ही बड़े पॉट इनको ना दें, तो कुछ दिनों में ही इनकी अच्छी ग्रोथ जो है, इनको जो है दस से पंद्रह दिन तक हम इन पॉट में रखने के बाद इनको अच्छी सॉइल दब गई है तो और सॉइल डाल दीजिए। तो इसके बाद जो है बड़े पॉट में शिफ्ट करेंगे। तो दोस्तों दिन छोटे होने लग गए हैं और काम गार्डन में बढ़ गया है, तो अपने समय का मैनेजमेंट करते हुए अपने घर के काम और बाहर के काम देखते हुए अपने गार्डन को जो है मेंटेन करिए। समय का एक शेड्यूल बना दीजिए कि क्या क्या दिन किस किस दिन हमने पहले दिन ही सोच लीजिए हमने कल क्या क्या काम गार्डन में करने हैं। तो इस तरह से गार्डन में काम करते रहेंगे तो आपके गार्डन में भी कभी फूल ख़त्म नहीं होंगे, हमेशा ही फूलों के सीजन में बना ही रहेगा गार्डन में। तो उम्मीद करती हूँ आपको जो मैंने आज टिप्स बताए पसंद आए होंगे। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।